ध्यान दीजिएगा, <clears throat> ये तो आपको पता चल गया कि प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन का अवकलन कैसे करेंगे। तो इससे रिलेटेड मैंने कुछ क्वेश्चन दिया हुआ है, जो क्वेश्चन आपको लगा के आने हैं। ये क्वेश्चन आपको दिया गया है कि sine inverse n x, tan inverse x by a, इन सभी का हमें क्या करना है, अवकलन करना है एक्स के सापेक्ष। तरीका यही होगा कि इनवर्स के अंदर वाले को, प्रतिलोम त्रिकोणमिति फलन के अंदर वाले फलन को क्या मानेंगे, टी मानेंगे। तो यहाँ पे आप देखिए साइन इनवर्स एन एक्स है तो टी किसको मानेंगे, एन एक्स को। Tan inverse x by a है तो टी किसको मानेंगे, एक्स बाई ए को। यहाँ पे sine inverse two x plus three है तो टी किसको मानेंगे, टू एक्स प्लस थ्री को। तो कहने का मतलब कि जो आपका इनवर्स के अंदर फलन रहता है उसको टी मान के हम अवकलन करेंगे। अब ये तो नॉर्मल इनवर्स trigonometry फंक्शन पे क्वेश्चन है। कुछ ऐसे इनवर्स के क्वेश्चन आएंगे जिसमें हमें रूपांतरण की ज़रूरत पड़ती है। तो हमें ये पता होना चाहिए कि त्रिकोणमिति रूपांतरण क्या होता है और कहाँ पे हम त्रिकोणमिति रूपांतरण का यूज करते हैं। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, <clears throat> त्रिकोणमिति रूपांतरण का मतलब क्या हम बोलेंगे कि अगर कहीं भी कोई भी क्वेश्चन आपको दिया है और उस क्वेश्चन में आपको इस प्रकार से दिया हुआ है कि कड़ी में a square minus x square दिया है, तो अगर ऐसा आपको दिया रहेगा तो एक्स इक्वल टू आपको क्या मानना है, या तो ए साइन थीटा मानेंगे या तो ए कॉस थीटा मानेंगे। और अगर कड़ी में a square plus x square दिया है तो आपको मानना है या तो एक्स बराबर ए टेन थीटा या एक्स बराबर ए कॉट थीटा। ये याद रखें, प्रायोरिटी हमेशा ए साइन थीटा और ए टेन थीटा को करते हैं। मतलब अधिकतर क्वेश्चन में ए साइन थीटा और ए टेन थीटा ही माना जाता है। A square minus x square रहेगा तो ए साइन थीटा और a square plus x square रहेगा तो ए टेन थीटा। और अगर x square minus a square है तो ए सेक थीटा या ए कोसेक थीटा मानेंगे। और उसके बाद आगे देखिए, अगर ए माइनस एक्स बटे ए प्लस एक्स है या ए प्लस एक्स बटे ए माइनस एक्स है तो उस कंडीशन में ए कॉस थीटा या ए कॉस टू थीटा भी मान सकते हैं। अधिकतर हम टू थीटा ही मानते हैं, टू थीटा से आंसर आपका जल्दी आता है। और अगर x upon a minus x रहे या इसका उल्टा दिया हो, a minus x upon x रहे, तब वहाँ पे आपको मानना है एक्स बराबर ए साइन स्क्वायर थीटा। और यहाँ पे ए माइनस एक्स के स्थान पे एक्स माइनस ए हो जाए तो थोड़ा सा फार्मूला चेंज हो जाता है, साइन के स्थान पे हो जाएगा सेक, मतलब आपको मानना क्या है, एक्स बराबर ए सेक स्क्वायर थीटा। मतलब इन सभी से अगर हम देखें तो तीन ये भी बना सकते हैं। अगर मैं ए की वैल्यू वन मान लूँ, यहाँ पे मैं मान लूँ कि a square minus x square के स्थान पे वन है, तो ये आपका फार्मूला क्या बनेगा। अगर आपको कहीं भी कड़ी में वन माइनस एक्स स्क्वायर दिया है तो एक्स बराबर साइन थीटा या कॉस थीटा मानेंगे। अगर कड़ी में आपको वन प्लस एक्स स्क्वायर दिया हुआ है, ये देखिए, तो आपको एक्स बराबर टेन थीटा या कॉट थीटा मानना है। और अगर एक्स स्क्वायर माइनस वन है तो सेक थीटा और कोसेक थीटा मानना है। जैसे मैं <clears throat> इसका एक एग्जांपल आपको समझाऊँ, मान लीजिए कोई क्वेश्चन आपको दिया है, कह रहा है कि y बराबर साइन इनवर्स एक्स बटे कड़ी में वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब इसका हमें अवकलन करना है। तो देखिए हम टी मान के भी अवकलन कर सकते हैं कि साइन इनवर्स के अंदर जो भी फ़ंक्शन है उसको टी मान लें, लेकिन रूपांतरण का जब हम यूज़ करेंगे, ये जो मैंने बताया उसका यूज़ करते हुए लगाएँगे तो ये क्वेश्चन और आसान हो जाएगा। जैसे देखिए वन प्लस एक्स स्क्वायर कड़ी के अंदर है और मुझे पता है अगर कड़ी में वन प्लस एक्स स्क्वायर रहेगा तो हम एक्स बराबर क्या मानेंगे, टेन थीटा। तो यहाँ पे आप मान लीजिए कि माना एक्स बराबर क्या है, टेन थीटा। बताइए अगर एक्स और थीटा है, एक्स बराबर टेन थीटा है, तो अगर मैं थीटा की वैल्यू निकालूँगा तो क्या मिलेगा, टेन इनवर्स एक्स। भाई चूँकि टेन इधर आएगा क्या बन जाएगा, इनवर्स बन जाएगा। तो ये याद रखें हम कि एक्स बराबर हमें क्या मानना है, टेन थीटा, तो थीटा का मान कितना मिल जाएगा, टेन इनवर्स एक्स। तब देखिए ये फलन क्या हो जाता है, फलन हो जाएगा y बराबर साइन इनवर्स टेन थीटा बटे कड़ी में one plus tan square theta. और आप सभी को पता है कि tan one plus tan square theta क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा, और सेक स्क्वायर थीटा रूट के बाहर आएगा तो क्या बन जाएगा, सेक थीटा। तो मतलब लिखेंगे क्या, टेन थीटा बटा सेक थीटा। और इसको सरल करें हम, ध्यान दीजिएगा, ये tan theta upon sec theta है, इसको मैं ऐसा भी लिख सकता हूँ, टेन को लिख सकता हूँ साइन थीटा बटा कॉस थीटा, और जो सेक थीटा है उसको लिख सकता हूँ एक बटा cos theta. Cos cos cancel हो जाएगा, y बराबर आपको मिलेगा साइन इनवर्स साइन थीटा। और सभी को दिख रहा है कि साइन इनवर्स साइन आपको इनवर्स trigonometric फंक्शन में बताया गया ये गायब हो जाता है, तो केवल ये क्या बच जाएगा, थीटा। बताइए थीटा की वैल्यू आपको कितनी दी माने हैं आपने, टेन इनवर्स एक्स, तो y बराबर क्या मिल गया आपको, टेन इनवर्स एक्स। देखिए ये बड़ा सा जो आपका आपका क्वेश्चन था ये छोटा क्वेश्चन बन गया, y बराबर टेन इनवर्स एक्स। अब इसका आप आसानी से अवकलन कर सकते हैं कि डी वाई बटे डी एक्स बराबर एक बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर, क्योंकि टेन इनवर्स एक्स का अवकलन होता है एक बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर। तो बताइए साइन इनवर्स एक्स बटे कड़ी में वन प्लस एक्स स्क्वायर का अवकलन आया कितना, एक बटा कड़ी में वन प्लस एक्स स्क्वायर। ठीक, ऐसे ही हम कई सारे क्वेश्चन को लगा सकते हैं। मैं कुछ क्वेश्चन आपको दे देता हूँ, इसके अलावा ये क्वेश्चन भी आपको लगाना है और जो क्वेश्चन मैं देने वाला हूँ ये क्वेश्चन भी आपको लगाना है।